हेलो फ्रेंड्स, SONI BOUTIQUE में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम 44 इंच चेस्ट size के लिए yog Patti blouse यानी belt blouse की cutting देखेंगे। आप यहाँ पे इसका फाइनल लुक देख सकती हैं। बनने के बाद ये कुछ इस तरीके से तैयार हुआ है। आप यहाँ पे इसके पफ की फिटिंग देख सकती हैं, कहीं से भी पफ पे चपटापन नहीं है। आप अच्छे तरीके से ये तैयार हुआ है। नीचे आप cross belt भी देख सकती हैं। आर्म होल जो गिरने की समस्या है फ्रेंड, अक्सर ब्लाउज़ों में होता है कि शोल्डर उतरता है। आपको डबल हंड्रेड परसेंट गारंटी दे रही हूँ फ्रेंड्स कि अगर आप इस तरीके से cutting और स्टिचिंग करेंगी आपका शोल्डर जो है वो नहीं गिरेगा। आप यहाँ पे देख सकती हैं बाजू को हम कितना भी नीचे की साइड खींचेंगे ये शोल्डर नहीं गिरेगा। तो आप इस तरीके से एक बार हमारे कहने पे इसकी cutting और स्टिचिंग करके देखिए। यहाँ पे देखिए पीछे से आपको हम गला दिखा देते हैं। गला भी आप देख सकती हैं काफ़ी deep गला हमने तैयार किया है। तो यहाँ पे डोरी भी अटैच नहीं किया है और ये शोल्डर आप यहाँ पे नहीं गिरेगा। ये इसकी हम आपको हंड्रेड परसेंट नहीं डबल हंड्रेड परसेंट गारंटी दे रहे हैं। पीछे से आर्म होल पे जो फुलान आने लगता है वो भी समस्या नहीं आएगी। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आई हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। यहाँ हमारा ये साड़ी से निकला हुआ blouse का पीस है। पहले हम अपना अस्तर देखेंगे। यहाँ पे हम डबल अस्तर ले रहे हैं क्योंकि blouse की लंबाई ज़्यादा है, बाजू लंबा है और ये एक अस्तर जो है हमारा ये पचहत्तर सेंटीमीटर का है, तो इसके लिए हमने डबल अस्तर लिया है। आप अपनी size के हिसाब से अस्तर ले लीजिएगा। सबसे पहले अस्तर को हम सेट करेंगे। तो यहाँ से हम लंबाई की साइड से इसको हमने डबल फोल्ड करके प्रेस अस्तर को धो के प्रेस लगा लिया है। खोली साइड आगे की साइड को रखा है और बंद वाली साइड अपनी साइड को रखा है। अब हम नीचे से एक सीधा निशान लेके कपड़े को सीधा कर लेंगे। फ्रेंड, वीडियो पसंद आए तो लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। अब यहाँ से देखिए सीधा निशान ले लेंगे। अब यहाँ से लेंगे लंबाई। तो लंबाई यहाँ पे देखिए हमें पन-, साढ़े पंद्रह इंच तैयार रखना है, तो साढ़े सोलह इंच पे लेंगे, एक इंच बढ़ा के लेंगे। लंबाई अपनी हाइट के हिसाब से आप कम या ज़्यादा कर सकती हैं। अब इस निशान को सीधा कर लेंगे। अब यहाँ पे लेंगे शोल्डर। तो शोल्डर हम रखेंगे छः इंच पे। फ्रेंड, ये जो हम नाप तैयार कर रहे हैं ये blouse से नाप लिया है, तो यहाँ से हम शोल्डर लेंगे छः इंच। यहाँ से भी छः इंच पे निशान लगा लेंगे। आर्म होल भी रखेंगे छः इंच पे और इस निशान को सीधा कर लेंगे। इस निशान को आगे की साइड बढ़ा लेना है। अब यहाँ से हम चेस्ट का चौथा भाग लेंगे। चेस्ट चौवालीस इंच है, चौवालीस का चौथा भाग होगा ग्यारह इंच और दो इंच सिलाई मार्जिन। सिलाई मार्जिन आप डेढ़ इंच भी रख सकती हैं। कमर का देखेंगे, कमर अड़तीस इंच है, अड़तीस का चौथा भाग लेंगे, वो होगा हमारा साढ़े नौ इंच। तो यहाँ से साढ़े नौ इंच लेंगे, एक इंच रखेंगे डॉट के लिए और दो इंच सिलाई मार्जिन। अब इन दोनों निशानों को सीधा कर लेंगे।
तो इस तरीके से निशान को सीधा कर लिया है। अब यहाँ पे एक inch की दूरी से आर्म होल की गुलाई लेंगे और इसका बीच सेंटर निकाल लेंगे। तो छः inch है तो तीन inch पे निशान लगा देंगे। यहीं से हमें गुलाई को घुमाना है। इस तरीके से जब आप आर्म होल का निशान लगाएंगे आपके आर्म होल पे बिल्कुल भी एक्स्ट्रा फैब्रिक नहीं आएगा। जो सिलवटें आ जाती हैं पहनने के बाद वो समस्या नहीं आएगी। शोल्डर की चौड़ाई रखेंगे सवा तीन inch और पौने तीन inch यहाँ से गले में कट करेंगे। पीछे का गला देखेंगे, पीछे का गला हमारा साढ़े दस inch ओपन होगा तो ग्यारह inch पे निशान लगाएंगे। आधा inch मार्जिन का लेंगे और नीचे की साइड से तीन inch का फैलाव दे देंगे और इस निशान को सीधा कर लेंगे। फ्रेंड, गले गला अगर आप कोई डिज़ाइन करना चाहती हैं तो चार inch तक आप इसका फैलाव देके कोई डिज़ाइन भी कर सकती हैं। अब यहाँ से गोल गले का शेप ले लेंगे। यहाँ पे हमें डोरी अटैच नहीं करना है और गला हमारा ज़्यादा फैलाव नहीं देना है तो तीन inch का फैलाव सही है। अब यहाँ से डॉट पॉइंट लगाएंगे साढ़े ग्यारह inch पे और आगे की साइड से जो दूरी लेंगे वो रखेंगे पाँच inch पे। इस निशान को सीधा कर लेंगे। अब यहाँ पे जो हमने एक inch बढ़ा के लिया है डॉट के लिए वो दोनों साइड से आधा आधा inch का डॉट लगा देंगे। अब यहाँ पे देखिए गला हमारा deep है तो शोल्डर को हमें डाउन करना होगा गले की साइड, तो दो पॉइंट के बराबर हम यहाँ पे डाउन करेंगे, ज़्यादा डाउन नहीं करेंगे, नहीं तो ये आर्म होल की साइड उठा उठा सा फुलाना आने लगेगा। अब यहाँ पे सिलाई मार्जिन छोड़ेंगे और आर्म होल का नाप ले लेंगे। आर्म होल यहाँ से देखेंगे साढ़े नौ inch कट करना है, ये पौने दस inch आ रहा है यानी पौना inch एक्स्ट्रा है, उसका हम अपर चेस्ट की फिटिंग देंगे क्योंकि गला deep है और डोरी अटैच नहीं करना है तो इसकी फिटिंग अच्छे से आ जाए, इसके लिए हम पौना inch यहाँ पे इसकी फिटिंग दे देंगे। जब हम सिलाई लगाएंगे तो इसको दबाते हुए सिलाई लगाएंगे। तो ये हमारा निशान लग चुका है। अब हम इसकी cutting कर लेंगे। फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पे पहली बार आई हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी ऑन कर लीजिएगा ताकि आने वाली हमारी हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। अगर आप और भी साइज़ों की cutting देखना चाहती हैं तो आप हमारे चैनल पे जाके देख सकती हैं। अब यहाँ से हम फ्रंट पार्ट कट करेंगे तो फ्रंट पार्ट की cutting के लिए क्या करेंगे, जो खुली हुई साइड थी वो हम अपनी साइड को कर लेंगे, ये किनारे को अलग कर लेंगे। यहाँ पे एक निशान लगा के किनारे को कट करके अलग करेंगे। अब यहाँ से अपना हुकाई का मार्जिन लेंगे तो आधा inch के बराबर हमने मार्जिन ले लिया है। अब नीचे की साइड से एक सीधा निशान लेके कपड़े को सीधा कर लेंगे। अब यहाँ से अपना लोअर चेस्ट का नाप लेंगे तो लोअर चेस्ट आएगा पंद्रह inch पे पंद्रह इंच पे हम अपना लोअर चेस्ट का यहाँ पे निशान लगाएंगे। सेम निशान आगे की साइड भी पंद्रह इंच पे लगाएंगे। अब इन दोनों निशानों को मिलाते हुए सीधा कर लेंगे। और ये जो हमने किनारी वाला निशान लगाया है, किनारे को कट करके वहाँ से हमें शोल्डर का नाप लेना है। यहाँ से इस वाली लाइन से नहीं लेना है, यानी छः इंच पे शोल्डर रखेंगे, नीचे की साइड भी छः इंच पे लगाएंगे। जैसे हमने बैक पार्ट में लिया है शोल्डर और आर्म होल छः छः इंच पे, उतना ही हमें फ्रंट में भी लेना है। और इस तरीके से निशान को आगे की साइड बढ़ा लेना है। फ्रंट यहाँ पे ध्यान रखिए, फ्रंट पार्ट और बैक पार्ट कभी भी blouse में एक साथ कट नहीं होता है। अगर एक साथ कट करेंगे तो blouse छोटा होगा, क्योंकि हमें फ्रंट पार्ट में लोअर चेस्ट का नाप लेना होता है, अपना यहाँ पे डॉट का मार्जिन लेना होता है, हुकाई का मार्जिन लेना होता है। तो फ्रंट पार्ट की cutting अलग तरीके से होती है और बैक पार्ट की cutting अलग तरीके से होती है। अब यहाँ से देखिए, जो हमने हुकाई का मार्जिन छोड़ा है वहाँ से चेस्ट का चौथा भाग लेना है ग्यारह इंच, एक इंच डॉट का और दो इंच सिलाई मार्जिन। जितना आपने सिलाई मार्जिन लिया है उतना आपको रखना है। सेम निशान यहाँ पे देखिए ऊपर वाला ही हम नीचे की साइड भी लगाएंगे। यहाँ पे हमें कमर का नाप अभी नहीं लेना है। ग्यारह इंच चेस्ट का चौथा भाग, एक इंच लूजिंग का और दो इंच सिलाई मार्जिन। इस तरीके से आपको निशान लगाना है। इस निशान को सीधा कर लेंगे। अब यहाँ पे देखिए, ये जो हमने एक इंच इस तरीके से लूजिंग लिया है, इससे हमारे पफ की जो फिटिंग है वो बहुत ही परफेक्ट आएगी। शोल्डर आर्म होल को अंदर की साइड पौने एक इंच डाउन करना है, यानी point five seven five inch अंदर की साइड इसको डाउन करेंगे। एक इंच की दूरी से गुलाई देंगे और इसका भी बीच सेंटर निकाल लेंगे तीन इंच पे और यहाँ से इसकी गुलाई को घुमा लेंगे। इस तरीके से गहराई लेनी है। इसे सिलाई वाले मार्जिन में डाउन करेंगे। शोल्डर की चौड़ाई सवा तीन इंच रखेंगे। आगे का गला छः इंच ओपन होगा तो साढ़े छः इंच लेंगे। आगे का गला आप सात इंच, साढ़े सात इंच, आठ इंच तक रख सकती हैं। इस निशान को ऐसे मिला लेंगे और अपने गले का शेप ले लेंगे। तो गोल गला बनाना है तो गोल गले का शेप दे देंगे। यहाँ से देखिए इस नीचे की साइड इसमें भी हम तीन इंच का फैलाव देंगे। यहाँ से तीन इंच का फैलाव दिया है। अब यहाँ पे देखिए शोल्डर को यहाँ पे भी हमें डाउन करना है, जैसे हमने बैक पार्ट में किया है। हल्का सा दो पॉइंट के बराबर डाउन कर लेंगे। अब यहाँ से अपना जो है डॉट पॉइंट लगाएंगे। डॉट पॉइंट लगाएंगे साढ़े ग्यारह इंच पे और आगे से जो दूरी है वो रखेंगे साढ़े चार इंच पे। जो हमारा आगे वाला निशान है यहाँ से हमें साढ़े चार इंच लेना है और इस निशान को सीधा कर लेंगे। दूसरा डॉट लगाएंगे, यहाँ से इस तरीके से इंची टेप को तिरछा रखेंगे और पौने दो इंच पे इस साइड में भी पौने दो इंच लेंगे। दो इंच भी आप रख सकती हैं। तीन इंच पे यहाँ पे लेंगे। इस तरीके से हमें निशान लगाने हैं चारों डॉट के और इस निशान को इस तरीके से तिरछा मिला लेना है।
इस निशान को सीधा कर लेंगे। तो ये हमारा निशान चारों डॉट का लग चुका है। अब हम अपना मार्जिन लेंगे। तो तीनों डॉट पे हमें आधा आधा इंच का मार्जिन देना है, आधा इंच एक साइड से और आधा इंच एक साइड से। इस तरीके से हमें जो हमने एक इंच बढ़ाया है लूजिंग का, वो हमारे डॉट से यहाँ पे कवर हो जाएगा। तो इस तरीके से ये हमारा निशान आएगा। तीनों डॉट पे हम एक एक इंच का मार्जिन लेंगे। ये हमारा निशान तीनों लग चुका है। अब यहाँ पे देखिए नीचे का डॉट कैसे लगाएंगे, तो कमर का चौथा भाग लेंगे। कमर का चौथा भाग है साढ़े नौ इंच, तो साढ़े नौ इंच रखेंगे। और जो भी हमारा एक्स्ट्रा आता है, यानी अढ़ाई इंच एक्स्ट्रा है, तो अढ़ाई इंच का डॉट लेंगे, सवा इंच एक साइड से और सवा इंच एक साइड से, दोनों साइड से सवा सवा इंच का हम यहाँ पे डॉट दे देंगे। इस निशान को सीधा कर लेंगे। अब यहाँ पे हम पौने एक इंच ऊपर की साइड cross belt के लिए यहाँ पे कट करेंगे। हल्का सा इसको गोल शेप में यहाँ पे कट कर लेंगे। तो हल्का सा इस तरीके से मिला लेंगे। cutting करते समय हल्का सा इसको गोल शेप में कर लेंगे। तो ये हमारा निशान लग चुका है। फ्रेंड, नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको इसकी स्टिचिंग बताऊंगी कि इसकी सिलाई कैसे करनी है। तो आप नेक्स्ट वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि जब भी मैं इसकी स्टिचिंग की वीडियो अपलोड करूं इसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। दूसरी साइड में भी हम अपना डॉट का निशान लगा लेंगे। तो ये हमारा फ्रंट पार्ट भी कट हो गया है। अब हमें belt की cutting करनी है। तो belt कट करने के लिए क्या करना है, यहाँ पे देखिए, अगर आपने हाइट के हिसाब से लंबाई को कम या ज़्यादा किया है तो belt कैसे कट करेंगी उसका यहाँ पे देखिए एक इंच ऊपर आपको यहाँ पे फ्रंट पार्ट में निशान लगाना है। एक इंच ऊपर इंची टेप को रखना है और पीछे वाले पार्ट से इसको मिलाना है, यानी तीन इंच आ रहा है, आधा इंच इसमें आपको बढ़ा लेना है। साइड से आपको नापना है तो पीछे की साइड साढ़े तीन इंच आ रहा है। तो यहाँ से हम पहले देख लेंगे, ये हमारा कपड़ा अगर यहाँ पे पर्याप्त होगा तो belt की cutting नहीं हो पाएगी, इसको हटाते हैं। चलिए पहले हम बाजू को कट कर लेते हैं ताकि यहाँ पे हमारा जो कपड़ा बचेगा उससे हम अपना belt कट करेंगे। तो पहले बाजू के लिए देखिए कपड़े को हमने लंबाई की साइड से डबल फोल्ड किया है और बीच सेंटर से एक बार और इसको हम फोल्ड कर लेंगे। तो इस कपड़े को हमने फोर राउंड में फोल्ड किया है, यानी चार तह में भी सेट कर लिया है। अब यहाँ से देखिए, यहाँ से हम अपने आर्म होल की गुलाई और सिलाई मार्जिन लेते हुए कपड़े को सेट करेंगे। थोड़ा सा हम इसको और बढ़ा लेंगे। अब आगे की साइड से जो किनारी है उसको हम अलग कर लेंगे, इसको कट करके अलग कर देना है। अब बाजू की लंबाई लेनी है, तो यहाँ पे देखिए बाजू की जो लंबाई आपको तैयार रखनी है उसमें आपको एक इंच बढ़ा के लेना है। तो यहाँ पे दस इंच बाजू तैयार होगा तो ग्यारह इंच पे निशान लगाएंगे। इस निशान को सीधा कर लेंगे।
अब यहाँ पे हम अपना आर्म होल डाउन करेंगे। आर्म होल डाउन करेंगे चार inch पे। चार inch आर्म होल को डाउन कर देना है और इस निशान को थोड़ा सा हम सीधा कर लेंगे पहले। अब यहाँ से हम अपने तिरछा इस तरीके से इंची टेप को रखेंगे और आर्म होल की गुलाई लेंगे। आर्म होल की गुलाई साढ़े नौ inch है तो साढ़े नौ inch रखेंगे और दो inch सिलाई मार्जिन। अब इस तरीके से निशान को इस तरीके से मिला लेंगे तिरछा। अब आगे की गुलाई देखेंगे। आगे की गुलाई यहाँ पे हम सात inch रखेंगे और इस निशान को यहाँ से ले लेंगे इस तरीके से और सिलाई मार्जिन वाला निशान भी सीधा कर लेंगे। अब आधा inch अंदर की साइड और आधा inch बाहर की साइड हम निशान लगाएंगे। यहीं से हमें गुलाई को घुमाना है। आधा inch बाहर की साइड से लेना है और आधा inch अंदर की साइड से। ऊपर से यहाँ पे देखिए अढ़ाई inch नीचे लेना है, ऊपर से अढ़ाई inch नीचे रखना है और इस तरीके से गहराई देना है। तो ये हमारा निशान लग चुका है। अब हम इसकी cutting कर लेंगे। अब दो पार्ट को ओपन करेंगे और इसकी गहराई को भी कट कर लेंगे। तो ये हमारा बाजू कट हो चुका है, आप यहाँ पे देख सकती हैं। अब बचे हुए फैब्रिक से हम अपना belt निकालेंगे। तो आगे की साइड से यहाँ पे एक सीधा निशान लेके किनारे को अलग कर लेंगे। नीचे की साइड से भी एक सीधा निशान लेके नीचे से भी कपड़े को सीधा कर लेंगे। अब यहाँ से देखिए इस साइड से साढ़े तीन inch पे निशान लगाएंगे और यहाँ से कमर का यहाँ पे चौथा भाग लेंगे साढ़े नौ inch. दो inch हमने सिलाई मार्जिन लिया है तो दो inch रखेंगे, आधा inch इसको बढ़ा के रखेंगे क्योंकि जब belt अटैच होता है तो आधा inch आगे पीछे होता है, तो आधा inch इसको बढ़ा के ही रखिएगा और अपना हुकाई का मार्जिन ले लेंगे। इस साइड से लेंगे चार inch, पीछे वाली साइड से साढ़े तीन inch और आगे की साइड से चार inch. अब इन दोनों निशानों को मिला लेंगे। इस तरीके से ये हमारा belt का निशान लग गया है। अब हम इसको कट कर लेंगे। तो ये हमारा belt भी कट हो गया है। दूसरे belt में भी हम निशान लगा लेंगे। ये हमारा ऊपर की साइड अटैच होगा तो यहाँ पे हम प्लस का निशान लगा देंगे। इस तरीके से ये हमारा belt भी तैयार हो गया है। अब हम अपना यहाँ पे हुक के लिए पट्टी कट कर लेंगे। जिस साइड में हमारा हुक अटैच होगा तो यहाँ से हमको डबल फोल्ड करना है कपड़े को और यहाँ पे सवा inch चौड़ा हम एक पट्टी, डेढ़ inch चौड़ा आप यहाँ पे एक पट्टी कट कर लेंगे।
तो ये हमारी पट्टी भी कट हो गई है। अब हम अपना मेन फैब्रिक कट करेंगे। तो यहाँ से देखिए इस तरीके से उल्टी साइड से डबल फोल्ड में सेट करेंगे और इसको बैक पार्ट को रखेंगे और सभी साइडों से थोड़ा सा एक्स्ट्रा फैब्रिक लेते हुए हम इसको कट कर लेंगे। इसी तरीके से सभी पार्ट को हमें कट कर लेना है। अब यहाँ से हम बाजू कट करेंगे। बाजू पे डिज़ाइन है तो डिज़ाइन में यहाँ पे पहले नाप लेंगे। तो बाजू देखिए ये छोटा पड़ रहा है तो कपड़े को हम इस तरीके से सेट करेंगे, थोड़ा सा और बढ़ाएंगे। इस तरीके से कपड़े को सेट करेंगे और थोड़ा सा एक्स्ट्रा फैब्रिक लेते हुए बाजू को भी यहाँ से कट कर लेंगे। यहाँ पे जो हमारा कपड़ा कम पड़ रहा है यहाँ पे हम कपड़ा ज्वाइंट लगा लेंगे, फिर अपने बाजू अस्तर को सेट कर लेंगे। सभी पार्ट को इसी तरीके से कट कर लेना है। उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए। चैनल पे पहली बार आई हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी ऑन कर लीजिए ताकि आने वाली हमारी हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। फ्रेंड्स, इसकी स्टिचिंग मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में दिखाऊंगी, तो नेक्स्ट वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। चलिए मिलते हैं।